कि नमस्कार दोस्तों मेरे नामें डॉक्टर सचीन दे और आप सभी का सुवागति मेरे यूटूब चैनल पर दोस्तों आज की वीडियो है प्रेग्नेंसिक किट को लेकर के कि जब आप प्रेग्नेंसिक किट को यूज करते हैं घर पर लाकर के उसमें अगर फ्रेंट लाइन जाती है तूसरी C और T दो पॉइंट होते हैं इसमें C का मतलब होता है Ctrl और T का मतलब होता है टेस्ट मैंने एक वीडियो बनाई थी पिछली वीडियो में जाकर आप देख सकते हैं जिसमें मैंने टेस्ट करना बताया था जो यूरीन इस्तेमाल हुआ था उसमें वह बिल्कुल ओर बनाया हो और लाइव रिजल्ट आपको उस वीडियो में मैंने बताया था तो C और T दो पॉइंट बने होते हैं उस किट पर C का मतलब कंट्रोल T का टेस्ट तो इसमें चार पॉइंट बन सकते हैं तो पहला कंडिशन समझें इसमें अगर C तो लाइन आ रहे है डार्क और T पर लाइन नहीं आ रहे है बिल्कुल भी तो इसका मतलब यह है कि आपका जो करें वो positive result दिखा रही है यानि आप pregnant है तीसरी condition बनती है कि ना तो C पर ही कोई line आ रही है ना तो pink ना कोई red C और कोई सी भी ना hulky ना dark और ना ही T पर कोई line आ रही है तो इसका मतलब है कि आपकी जो machine है आपकी जो kit इस्तेमाल कर रहे अगर पर आप वो खराब है या तो एक्सपायर हो चुकी है या वो work नहीं कर रहे है तो आप उसे तूसरी के डिला करके इस्तेमाल करके देखें कि result क्या है यानि वो इस समय खराब है c o t अगर दोनों नहीं आ रहे है अब जो चोथा जिसके उपर वीडियो बन रही है point जो है वो यह है कि अगर c तो आ रहा है पूरा dark line पिंक में लेकिन जो t है test वाली जो line है वो हलकी pink आ रही है ना तो dark आ रही है ना ऐसा है कि आई नहीं रही है हलकी pink आ रही है faint line आ रही है यानि हलकी pink color की line आ रही है तो इसका मतलब यह है कि आपने test जल्दी कर लिया है समय से पहले देकि समझे बात को जब आप pregnant होती है ना लेडी जो होती है उनके अंदर एक हार्मोन बनना सुरू हो जाता है उसे बोलते है HCG किट पर भी लिखा रहता है HCG उस और हम ध्यान नहीं देते हैं लेकिन वो HCG जो हार्मोन होता है उसको चेक करते है किट यह HCG जो है आप समझे लिए पूरी बोडी में पाया जाता है महीला की खून से भी आप उसकी जाच कर सकते हैं और पेशाब से भी आप उसकी जाच कर सकते हैं तो अगर pregnancy test आप करना चाहते हैं तो अगर आपको कोई blood sample ले ले लें लें में जाकर आप पता कर सकते हैं यह प्रेगनेंट है या नहीं केवल bathroom से जाच नहीं होती है खून से भी हो जाती है क्योंकि HCG खून में भी पाया जाता है लेकिन क्योंकि वो पाया जाता है bathroom में भी तो सबसे surgical तरीका क्या होता है आपको खून नहीं निकल वाना पड़ेगा शरीर में पिन अप नहीं कराना पड़ेगा आप सीदे से अपना बातरूम लीजेगा और घर पर ही चेक कर लीजेगा नहीं कहीं जाना पड़ेगा नहीं किसी को बताना पड़ेगा तो दोनों तरीके से हम प्रेगनेंसी टेस्ट चेक करा सकते हैं और जो SCG होता है यह जब आप प्रेगनेंट होते हैं और यह कोई प्रक्रियस शुरू जाती तो SCG बनना शुरू हो जाता है अब क्या हुआ कि आपने इंटर कोर्स के बाद ही 10 या 15 दिन के भीतर ही आपने टेस्ट कर लिया तो SCG इतनी मादरा में अभी नहीं बना था SCG काई तो टेस्ट कर रहे हैं हम किट में SCG इतना नहीं बन पाया था और आपने टेस्ट पहले कर लिया तो कारण क्या है आपने जल्दी टेस्ट कर लिया है समय से पहले इसलिए वो खलकी पिंक आ रही है यानि की possibility यह है कि आप प्रेगनेंट हो जाएंगी है और प्रेगनें अगर किट आपको यूज करनी है वो अगर पीरेड आपके मिस हो गए है तो उसके साथ दिन बाद आपको टेस्ट करना है ध्यान रहे कब किट इस्तेमाल करनी है अगर आपके पीरेड नहीं आया है इस बार तो साथ दिन बाद आप उस किट को इस्तेमाल कर सकते हैं सुबह क स्वेकर सकते हैं और उससे जो रिजल्ट हता है वो आपको सभसे सही और सथी रिजल्ट में क्योंकि सुबह के टायम जो बात्रूम करते हैं उसमें सबसे ज्यादा HCG हार्मोंस वाला HCG जो होता है उसमें मुझूद होता है तो इस वज़े से हम सुबह कई बातरूम इस्तेमाल करते हैं तो HCG हार्मोंस कब बनेगा पूरा जो accurate में चाहिएगा वो आपकी अगर date नहीं आई है मिस हो गई है तो एक हफते बाद आपको टेस्क करना है अगर आप पहले करेंगे तो वो ही फेंट लाइन आपको दिखाए देगी जादा डणने वाली बात नहीं है और कोई असा नहीं है कि कुछ गडबड वाली बात होती है कि फेंट लाइन आगी यह डणने वाली बात नहीं है possibility आपकी है कि आप pregnant हो जाएंगे दोस्तों अगर फिर भी से related कोई question आपको पूछना है तो आप messenger पर आकर मुझसे question पूछ सकते person पूछ सकते मैंनों का जवाब जरूर दूँगा उमीद है ये वीडियो पसंद आई होगे अगले वीडियो में जल्दी की मुलाकातों की तब तक स्वाच रहें मस रहें तक द्रूस रहें आपको दिन शुभू नमस्कार धन्यवाद